मानव नेत्र। मानव नेत्र बहुत महत्वपूर्ण और संवेदनशील ज्ञानेंद्रिय यानी सेंस ऑर्गन है और ये एक प्राकृतिक प्रकाशिक उपकरण यानी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है। नेत्र का आकार गोल होता है, जिसके आगे का भाग हल्का सा उभरा होता है और इससे हम अपने आसपास की सुंदर और रंगों से भरी दुनिया देख पाते हैं। आइए आँखों के ज़रूरी अंगों और उनके कामों के बारे में समझते हैं। स्वच्छ मंडल यानी cornea. आँखों के आगे का भाग एक पारदर्शी पतली झिल्ली से ढका होता है, जिसे cornea या स्वच्छ मंडल कहते हैं। किरणें स्वच्छ मंडल से होकर आँखों के अंदर आती हैं। परितारिका यानी आइरिस। स्वच्छ मंडल के ठीक पीछे एक गहरे रंग की पेशियों से बना डायाफ्राम होता है, जो इसके बीच में एक छोटा सा गोल छेद होता है। पुतली यानी प्यूपिल। परितारिका के बीच एक गोल छेद होता है, जिसे पुतली कहते हैं। पुतली काले रंग की दिखती है, क्योंकि इससे कोई प्रकाश या रोशनी प्रतिबिंबित नहीं होती है। परितारिका के बीच का गहरे रंग वाला भाग। पुतली नियंत्रित करती है कि आँखों के अंदर कितनी रोशनी को आने देना है। मौजूद प्रकाश के अनुसार ये अपना आकार बदल लेती है। पुतली के आकार को छोटा या बड़ा करके परितारिका रोशनी को नियंत्रित करती है। आइए देखते हैं कि किस तरह परितारिका आँखों के अंदर जाने वाली रोशनी या प्रकाश को नियंत्रित करती है। जब बहुत तेज रोशनी होती है या कहीं से बहुत तेज रोशनी निकलती है, तब परितारिका पुतलियों को संकुचित कर देती है और इस तरह अंदर आने वाली रोशनी की मात्रा कम हो जाती है। जब रोशनी की तीव्रता कम होती है या रोशनी हल्की होती है, तब परितारिका पुतलियों को फैला देती है, जिससे ज़्यादा रोशनी आँखों के अंदर आ सके। आँखों का लेंस। आँखों का लेंस एक उत्तल यानी कॉन्वेक्स लेंस होता है, जो कि जेली के तरह एक प्रोटीन युक्त चीज़ से बना होता है। आँखों का लेंस बीच में सख्त या कठोर होता है और बाहर के किनारों की तरफ़ जाते जाते मुलायम हो जाता है। पक्ष्माभी पेशियाँ यानी सिलियरी मसल्स आँखों के लेंस को उसकी जगह पर बनाए रखती है। पक्ष्माभी पेशियाँ आँखों के लेंस के व्यास या मोटाई और वस्तु की दूरी यानी फोकल लेंथ के अनुसार बदलने में मदद करती है। दृष्टिपटल यानी रेटिना।
आँखों के पिछले भाग को दृष्टिपटल यानी रेटिना कहते हैं। ये एक कोमल सूक्ष्म झिल्ली होती है जो कि रोशनी के प्रति संवेदनशील होती है और कैमरे की स्क्रीन की तरह काम करती है। दृष्टिपटल के रोशनी के प्रति संवेदनशील अभिग्राहक को शलाका यानी रॉड्स और शंकु यानी कोन्स कहते हैं। जब इन प्रकाशग्राही कोशिकाओं पर रोशनी पड़ती है, तब ये दृष्टि तंत्रिका यानी ऑप्टिक नर्व के द्वारा मस्तिष्क को एक विद्युत संदेश यानी इलेक्ट्रिकल सिग्नल भेजती है। दृष्टिपटल और आँखों के लेंस के बीच की जगह में एक तरल पदार्थ होता है, जिसे विट्रियस ह्यूमर कहते हैं। अंध बिंदु यानी ब्लाइंड स्पॉट। ये एक ऐसी जगह होती है जहाँ दृष्टि तंत्रिका आँखों के अंदर आती है और उस पर रोशनी का कोई असर नहीं होता। आइए आँखों के समंजन और इसकी क्षमता के बारे में जानते हैं। आँखों का समंजन। कोई दूर या पास की वस्तु की दूरी को दृष्टिपटल पर साफ साफ दिखाने के लिए जब पक्ष्माभी पेशियाँ आँखों के लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करती है तो उसे आँखों का समंजन कहते हैं। अमंजन की क्षमता। अलग अलग दूरी पर रखी हुई वस्तुओं को देखने की आँखों की क्षमता को समंजन की क्षमता कहते हैं। किस तरह से आँखें अलग अलग दूरी पर रखी वस्तुओं की फोकस दूरी समायोजित करती हैं? जब पक्ष्माभी पेशियाँ शिथिल होती हैं, तब आँखों का लेंस पतला हो जाता है। इससे फोकल दूरी बढ़ जाती है और हम दूर की चीज़ों को साफ साफ देख पाते हैं। जब पक्ष्माभी पेशियाँ संकुचित होती हैं, तब आँखों के लेंस की वक्रता यानी कर्वेचर और आँखों का लेंस मोटा हो जाता है। इससे फोकल दूरी घट जाती है और हम पास की चीज़ों को देख पाते हैं। संक्षिप्त में, आँखों के लेंस की फोकल दूरी के समायोजन के कारण हम अलग-अलग दूरी पर रखी चीज़ें देख पाते हैं। सुस्पष्ट दृष्टि यानी डिस्टिंक्ट विजन की सबसे कम दूरी। नियर पॉइंट या सुस्पष्ट दृष्टि आँखों के सबसे नज़दीक वो बिंदु होता है जहाँ पर हर वस्तु साफ दिखाई देती है। सामान्य आँखों की सुस्पष्ट दृष्टि का सबसे नज़दीक बिंदु लगभग 25 सेंटीमीटर की दूरी पर होता है। हालाँकि ये उम्र के साथ बदलता रहता है। उदाहरण स्वरूप, एक नवजात शिशु के लिए ये दूरी 5 से 8 सेंटीमीटर होती है। आँखों का सबसे दूर का बिंदु। आँखों का दूरस्थ बिंदु यानी फार पॉइंट सबसे अधिक दूरी का वो बिंदु होता है जहाँ तक सामान्य आँखें साफ-साफ देख सकती हैं। सामान्य आँखों के लिए ये बिंदु इन्फिनिटी यानी अनंतता होता है। मोतियाबिंद। उम्र बढ़ने पर लोगों की आँखों का पारदर्शी लेंस दूधिया और धुंधला हो जाता है तो इस अवस्था को मोतियाबिंद कहते हैं। इसकी वजह से आँखों की रोशनी धुंधली या पूरी तरह चली जाती है। मोतियाबिंद की सर्जरी द्वारा आँखों की रोशनी वापस लाई जा सकती है।
दृष्टि की सीमा यानी रेंज ऑफ़ विजन आँखों के नजदीकी बिंदु यानी नियर पॉइंट और दूरस्थ बिंदु यानी फार पॉइंट के बीच की दूरी को दृष्टि की सीमा यानी रेंज ऑफ़ विजन कहते हैं।